सो हेलो बच्चा लोग क्या आल चाल हैं मैं हूँ आसीज आपका मैच्स टीचर सो गाईज आज अपन एक न्यू सीरीज स्टार्ट करने जा रहा है मैच्स का इससे पहले बता दू हमने रिवीजन हर चेप्टर का एक रिवीजन सीरीज चलाया था वो भी कंप्लीट हो चुका ह हमने चेप्टर वाइस वन साट वीडियो सीरीज बनाया हूँ प्लेलिश आप चेक कर लेना डिस्क्पिशन में उसकी लिंक मिल जाएगी या फिर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे चेक कर सकते हो और यह हमारा थर्ड सीरीज हम बनाने जा रहे हैं मल्टिपल चुआइस को चेप्टर वाइस और जेनरली यह वीडियो जो हैं उन बच्चों के लिए हैं जो बच्चे बोड एक्जाम 2021 की प्रिप्रेशन कर रहे हैं मार्च जिनका मैं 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 एक्जाम होने वाला हैं तो लेट स्टार्ट तो गाईज आज हम मैंस का चैप्टर वन जो हैं रियल नंबर क्लास टेंथ का उसके मल्टिपल चुआइस कोशन कुछ देखने वाले हैं और यह जो वीडियो हैं तो बहुत अच्छे से करनी हैं बट गाईज बिफोर गोइंग टू स्टार्ट एक चीज़ स्पॉलियर अलर्ट यहां पर देना चाहता हूं यार अगर पहले अगर इच्प्टर को रिवीजन नहीं कियो तो रिवीजन कर लोगा है मैंने इस च्प्टर को बहुत अच्छे से वन सॉट वीडियो में समझाया है एकॉरिण टू रिडूस लेबर तो पहले आप रिवीजन करो रिवीजन करने के बाद आओ आप एमसे की कोशन की प्रेक्टिस करो या पिर जो लॉग एंसर कोशन की प्रेक्टिस करना चाहते हो most important तो उसके लिए भी video available है आप चेक कर सकते हो playlist में ठीक है तो चलिए आज को अपन इसको start करने वाले हैं सबसे पहले अपन बहुत जल्दी जल्दी करेंगे बिल्कुल time waste रही करना है क्योंकि 15 question है कम अपने को क्या अपना main motive क्या रहता है कम से कम time में अच्छे content अच्छे चीजें को complete करना ठीक है तो नो बकवास only compass compass यह कैसा dialogue था चलिए तो पहला question आपको screen पे दिख रहा होगा just wait okay चलिए मेरे बताने से पहले आपका answer आजाना चीए बच चलो देख लो यार मैं दो question आपके screen पे दिख रहा है question को पढ़ो और जल्दी से comment करके बताओ कि पहले question का answer क्या होगा ठीक है या दूसरी question का answer क्या होगा मेरे बताने से पहले आपका answer आ जा रहा है 15 question total 50 chapter से मैं 15 most important question लेकर आए हूँ अगर आप उसमें से न 10 question अच्छे से attend कर पा रहे हो ना दन आपका preparation ठीक ठाक है तोड़ी सी महिनत की और जरूरत है तोड़ी सी सिफ इत्तु हा है ना तो लेट स्टार्ट पहला question आपके screen पे है कि for some integers m every odd integer is of the form of किस form में होगा अगर m आपका कोई normal integer सा like minus 1, 1, 2, 3, 4, minus 2, minus 3, minus 4 यही तो होते ही integer है ना तो अगर मुझे odd integer बनाना हो if m is the integer then odd integer मुझे चाहिए तो इसमें से कौन सा अगर m की value हम कुछ भी रखे तो इसमें से कौन सा हमेशा जो answer हैगा आपको बताना है तो यार इतना आसान question है खुदी सोच के खुदी common sense थोड़ा सा लगाओगे तो आपको खुदी इसका answer मिल जाएगा देखो क्या है तो इसे माल लो अगर पहला वाला option तो नहीं होगा पहला option नहीं होगा क्योंकि m odd चाहिए ना तो अगर हम 2 is a integer, 2 भी integer होता है 4 भी integer होता है, 6 भी integer होता है तो अगर हम इसकी जगह रखेंगे m की जगह पे 2, 4, 6 तो हमारा answer तो even में ही आएगा तो ये option तो होगा नहीं, हमें odd में आना चाहिए दूसरा है m plus 1 ठीक है तो m plus 1 अगर m की value होगा हम 2 रखते है तो 2 plus 1 हो जाएगा 3 yes, 3 is odd, ये तो ठीक है बट वच्चा लोग, अगर m की value हम 5 रखते है तो 5 plus 1, 6 6 तो even हो गया ये भी option नहीं काम किया अगला है 2m 2m चेक करके रखते हैं, अगर m की value हम 1 रखते हैं तो 2 into 1, 2 even है काम किया, नहीं किया अगर m की जगर हम 3 रखते हैं तो 3 into 2, 6 ये भी even आया तो हमारा ये option भी काम नहीं कर रहा है इसको चेक करते हैं 2m plus 1 को, तो देखो हम भी पता हैं कि m की value हम 1 रखें, 2 रखें, 3 रखें, 4 रखें कुछ भी रखें m की value अगर उसको हम 2 से multiply कर रहे है तो हमारा final जो answer आएगा वो even महीं आएगा है ना, example 2m है ना तो m की जगर पर अगर हम 2 रख दें तो भी answer 4 m की जगर पर 4 रख दें तो भी answer 8 m की जगर पर odd number 3 रख दें 3 to 6 तो भी हमारा ये आ रहा है even हमें तो odd चाहिए और plus 1 कर दें अगर देखो इसमें plus 1 कर देखते हैं तो यह हो गया 5 जो की even हो जाता है इसमें plus 1 कर देंगे तो यह हो गया 9 जो की even हो जाता है इसमें plus 1 कर देंगे जो हो जाएगा 7 even हो जाता है तो option D is your right answer इस तरीके से सूचना है ठीक है अब इसको trick बता रहा हूँ किस तरीके solve करना है कि m आपका कोई integer है आपको answer even में अगर बोलता even में answer तो कोई भी m कोई भी number होगा 2 से multiply कर दे रहे हो तो answer आपका even ही आएगा और अगर आप odd में लाना चाहते हो हमेशा answer m की कोई भी value पे तो कुछ नहीं 2m पे plus 1 कर दो तो आपका answer हमेशा odd form में ही आएगा यह कुछ tricks है आपको याद रखना है देखते ही कोई कोई सट से न बन जाएगा practice कर रहे होगे तभी बनेगा ठीक है चलिए अगला है the product of rational and irrational number is rational, irrational, both of a verb या none of a verb comment, comment comment, comment, comment जलदी comment करके बताओ तो देखो यार हम आपको जब revision वीडियो में मैं आपको बता रहा था revision वीडियो में मैंने कुछ चीज़े बजाये थी rational और rational number multiply हो रहा है तो I का answer rational rational को e rational से multiply करोगे तो e rational e rational को e rational से multiply करोगे तो e rational ठीक है, e rational को rational से multiply करोगे तो e rational, एक भी e rational अगर आ गया, तो answer हमारा e rational ही आएगा, so product of rational number और e rational number is always e rational, ठीक है, example बता दू, like 3 upon 7 is a rational number, multiply with some e rational that is root 2, तो answer क्या आएगा, 3 root 2 upon 7, ये भी तो हमारा e rational number ही है, like that, चली, next question पर चलते हैं, अगला question है, if two positive integer a and b are written as, ये कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है बच्चा लोग, a is equal to p का cube और q का square, और b जो है, वो लिखा हुआ है, that is p q का cube, like this, and p and q are the prime number, then hcf of a and b is, क्या हो जाएगा, तो देखो यार, a को आप hcf पूछा है न, a को आप किस तरीके से लिख सकते हो, p का cube, यानि p into p into 3 bar p, और q square, यानि q into q, like that, और b क्या है, एक p है, और 3 q है, q into q into q, तो देखो, ये एक p, hcf निकालना है, तो common होगा, ये एक q के साथ, एक common, और ये एक q के साथ, एक common, तो hcf of a, b, क्या जा रहा है, p q square, तो option है, p q square, option b is your right answer, ठीक है, चलिए, the product of a non-zero number, and an e-rational number is, क्या होगा, क्या मैंने बला है, कि product पूछ रहा है, अब rational के साथ, आप product बनाओ, चाहे, e-rational के साथ, product बनाओ, अगर आपके product में, एक भी e-rational number आता है, तो उसका solution हमें साथ e-rational ही आता, तो always a e-rational, ठीक है, चलिए, अगला question है, question number 5, if two positive integer, p and q, can be expressed in the form of, p is equal to a b square, and q is the form of a cube b, like that, तो LCM of p and q क्या हो जाएगा, तो देखो, p की value क्या है, a b square, तो a into b into b, like this, और q की value क्या है, a q, यानि a into a into a into b, like this, तो यहां पर देखो, a, maximum a कितना है, तो LCM क्या हो जाएगा, LCM of p and q, तो maximum a देखी, पहले a को देखिए, तो a यहां पर इस वाले में maximum a cube है, तो a q, और b में maximum कहा है, इसमें तो b a की, इसमें b 2 maximum है, तो into b square, तो a cube b square is the answer, a cube b square, option c is your answer, ठीक है, चलिए, अब देखिए, अगला question है, 987 upon 10500 will have terminating decimal expansion, क्या यह terminate हो जाएगा, यह non-terminating, non-repeating होगा, non-terminating, repeating decimal होगा, यह none of this, क्या option होगा, बहुत बच्चे बोलते हैं, कि यार, किसी mcq में none of this, अगर option आता है, तो वो ही सही होता है, यार, यह सब tricks बगएरा, मत इस्तमाल किया करो, ठीक है, मत किया करो इस्तमाल, ऐसा जरूरी नहीं, बट हाँ, maximum chance में रहता है उसका answer, ठीक है, तो देखिए यार, आपन, मैंने आपको revision section में सिखाया था, कि किस तरीके से, without actual divide किये, हम बता सकते हैं, हमारा यह जो number आपको दिखरा, 987 upon this, यह irrational है, या rational है, repeating है, यह terminating है, हम यह सब बता सकते हैं, कैसे बता सकते हैं, कि अगर उसका denominator, अगर उसका denominator, उस number का denominator, अगर 2 power n into 5 power m के form में, अगर आ जाता है, तो yes, that is the terminating, तो आई करके देखते हैं, क्या इस form में आता है, तो 987 को 10500, इनको अगर आप cut pit करोगे, तो यह आपका approximate आ जाएगा, 47 upon 500, ठीए, cut pit कर लेना, आप जल्दी जल्दी बता रहा हूं, 47 upon 500, तो यह आगया, 47 500 का LCM लो, तो 500 का LCM लो गे, तो यह आएगा, 5 का cube, इंटो 2 का square, तो देखो, डिनोमिनेटर क्या है, 2 इंटो 5 के form में है, 2 इंटो 5 के form में है, power MN, therefore, that is a terminating decimal expansion, ठीक है, चलिए, आज का अगला question है, A rational number in its decimal expansion is 327.7081, what would be the prime factor of Q, when the number is expressed in the term of P upon Q के form में लिखेंगे, तो Q का prime factor क्या होगा, किस form में होगा, वो आपको बताना है, बहुत important question ने काफी बार पूछा गया है, तो देखो यार, क्या है बच्चा लोग, देखो 327.7081 ही है न, इसको अगर आप P by Q के term में change करोगे, तो कैसे करेंगे, 327 सबको एक साथ लिख दो, 7081, divided by, point के बाद कितने number है, point के बाद 1, 2, 3, 4 number है, तो नीचे 4, 0 लगा दो, 1 लिखकर 4, 0 लगा दो, तो लोग हो गया, convert P upon Q के term में, अब इसका जो denominator क्या है, denominator यह P by Q के term में हो गया, P by Q के term में हो गया, where Q is, how much? 10,000, और 10,000 को क्या लिख सकते हैं, अपन 10,000 को लिख सकते हैं, that is 10 का power 4, 10 का power 4 लिख सकते हैं, 4, 0 है, और 10 को क्या लिख सकते हैं, 2 into 5 और power 4 वैसे ही रहें देते हैं, और इसको अलग-अलग करेंगे, तो 2 का power 4, 5 का power 4, तो यह जो denominator है, denominator जो है बच्चा लोग वो 2 का power n into 5 के power m के form में है और इसका जो prime factor कर रहे हो तो 2 और 5 आ रहा है न बस तो 2 and 5 option D is your right answer ठीक है चलिए the least number that is divisible by all the number from 1 to 10 both inclusive is 10, 100, 20, 60 या 25, 20 least common पूछ रहा है यानी LCM पूछ रहा है ठीक है highest पूछता तो HCF निकालना होता least common पूछ रहा है तो 1 से लेके 10 तक का सबका prime factor ठीक है तो देखो 1 का तो हो जाएगा 1, 2 का क्या लिख सकते हैं 1 into 2 3 का क्या लिख सकते हैं 1 into 3, 4 का क्या लिख सकते हैं 1 into 2 into 2 लिख सकते हैं 4 को इस तरीके से 5 को कैसे लिख सकते हैं 1 into 5 6 को कैसे लिख सकते हैं 1 into 2 into 3 सबका 7 को कैसे लिख सकते हैं 1 into 7 like this, है ना, उसके बाद 8 को कैसे लिख सकते हैं, 1 into 2 into 2 into 2, 9 को कैसे लिख सकते हैं, 1 into 3 into 3, 10 को कैसे लिख सकते हैं, 1 into 2 into 5, इस तरीके से लिख सकते हैं, अब देखो इसमें का trick करने का, कैसे इसमें सबका एक साथ LCM निकालने का, LCM निकालना है ना, 1 से लेकर 10 तक का, 1, 2, 10 तक पिसका प्रच को पहले देखते हैं, वन का तो कोई मतलम नहीं, टू अप से जयादा किस में है, टू से ज़ादा है एट में, किसने बार थरि टाइमस में है, तो इसको लिख लो, तू का पावर धिरी, अब देखोस, अब देखोस, भी अब trahi, 3 सब स है न, तो यह आ गया, तो इसको solve करो गए, तो answer आ जाएगा आपका लगभग, that is 2520, solve करना, तो 2520, option D is your right answer, ठीक है, चलिए, अगले question पे चलते हैं, n square minus 1 is divisible by 8, if n is an integer, natural number, an odd integer greater than 1, या an even number, तो n square minus 1, क्या यह जो n square minus 1 है, यह 8 से divide हो सकता है, अगर हो सकता है, is divisible, और actually हो सकता नहीं, यह लिख रहा हैं कि n square minus 1 is divisible by 8, 8 से divisible हो रहा है, बट आपको यह बताना है कि n क्या हो सकता है, कुछ भी n रख देने से तो divisible नहीं हो जाएगा, तो n ऐसा क्या रखें, integer रखें, natural number रखें, odd integer रखें, greater than 1 से, या even integer रखें, कि उसको जब solve हो, तो 8 से easily divide हो जाए, तो देखो यह इस question को कैसे कर सकते हैं, बहुत important question है बच्चा लोग, काफी बार यह question पुछा गया है, तो सबसे पहला case 1 लेते हैं, if n is even, अगर n even number हो, अगर हम n को एक even number लेते हैं, तो हमारा n की क्या value हो जाएगी, that is n is equal to 2k, where k is any integers, ठीक है, तो let assume that a is equal to n square minus 1, है न, तो a is equal to n की जागा पर रगते हैं, 2k, तो 2k का square minus 1 हो जाएगा, तो a is equal to हो जाएगा, 4k square minus 1, थो k की value अगर हम 1 रखते हैं, तो k की value 1 रखते हैं, तो यह आ जाएगा, 4 into 1 का square minus 1, which is equal to 3, यह तो odd आ रहा हैं, है न, यह तो odd integer आ रहा हैं, if n is even लेने पर odd integer आ रहा है and it is not divisible by 8 8 से ये divide भी नहीं होगा अथरी कहां से 8 से divide होगा तो अब second case हम यहाँ पर check करना पड़ेगा mcq भी कभी कभी आ जाते हैं second case है कि अगर n को हम odd लें तो n odd ले रहे हैं तो यानि n is equal to 2k odd के लिए plus 1 starting महीं इतरी के बताया था तो a is equal to n square minus 1 n की जगा रख देते हैं 2k minus 1 plus 1 का whole square minus 1 तो यह आ जाएगा 4k square plus 2 to the 4k plus 1 minus 1 ठीक है यह आ जाएगा अबका 4k square है ना plus 4k है ना अब हम k की value 1 रखें k की value 1 रखेंगे तो a की value आ जाएगा 4 plus 4 8 और यह easily divide हो जा रहा है ठीक है तो यानि k की value 1 से 1 या 1 से उपर रखने पे हमारा आएगा और n आपका odd होगा तो तो लिख सकते हैं n क्या होगा एक odd integer and it is greater than 1 option c is your right answer ठीक है चलिए अगला कुछ न जालते हैं if n is a rational number n आपका एक rational number है then 5 का power 2n minus 2 का power 2n is divisible by 3 से divide होगा 7 से divide होगा 3, 7 दोनों से divide होगा या किसी से भी divide नहीं होगा तो देखो अगर ध्यान से देखो कि बच्चा लोग 5 का power 2n minus 2 का power 2n ये is in the form of a का power 2n minus b का power 2n के form में a minus a का power 2n minus b का power 2n ये नहीं a square minus b square क्या लिखते थे अपन a plus b a minus b लिखते थे ये भी स्टरी किस होजाएगा now where a is कितना है 5 and b is 2 तो 5 plus 2 इधर हो जाएगा और इधर हो जाएगा 5 minus 2 तो ये आगया 7 और ये आगया 3 तो 7 and 3 दोनों से ये नमबर जो है n की value हम कुछ भी रखें कुछ भी रखें और 5 का power 2n minus 2 का power 2n को solve करके जो भी नमबर आएगा वो नमबर 7 से भी क्योंकि हमने देखा न ये फेक्टर तो ये 7 भी है इसमें 3 भी है 7 से भी divisible हो जाएगा और 3 से भी divisible हो जाएगा तो बोथ 3 and 7 बहुत important question है ध्यान रखना इसको चलिए question number 11 बहुत अच्छा question है on a morning walk 3 person step off together 3 person एक साथ चलना सुरू करते है and their step measure 40 cm, 42 cm and 45 cm respectively what is the minimum distance each should walk so that each can cover the same distance in a complete step एक बंदा है वो एक step लेता है तो 40 cm चलता है दूसरा जो बंदा है वो एक step में 42 cm चलता है तीसरा जो बंदा है वो एक step में 45 cm चलता है so what is the minimum distance तीनों cover करें ठीक है should complete in incomplete step में what is the minimum minimum पूछ रहा है यानी least यानी LCM निकालना है yes बच्चा लोग LCM of 40 42 और 45 का LCM निकाल दो ये तो आता हो पाई खुद करना है तो आपका इससे आपका answer आजाएगा yes 2520 cm LCM निकाल लेना आपका answer आजाएगा ठीक है चलिए अगला है which of the following is not irrational इसमें से कौन सा देखो इसमें बच्चा लोग क्या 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 गलती कर देते हैं कि irrational टिक कर क्या आता है इसमें एक हिंट दिया है not ये क्या होता ने एक्जाम के टाइम पर इस्ट्रेस आता है थोड़ा बहुत तो ये भूल दिखते हैं ये चोटी चोटी चीज़ें आपको देखना है तो which of the following is not irrational ठीक है तो देखो टू माइनस अगर इसको आप मल्टिप्लाइ भी करते हो तो ये आ जाएगा 4 माइनस 2 रूट 3 अब ये देखो ये rational है और ये e rational है और अगर एक number rational है और दूसरा e rational है plus हो into हो डिवाइड हो कुछ भी हो answer हमेशा e rational ही आता है ठीक है इसको देखो इसको भी अगर आप solve करोगे तो ये आ जाएगा 2 root 2 plus 2 root 3 तो इधर भी e rational इधर भी e rational तो answer हमेशा e rational ये भी नहीं होगा अगर इसको देखो इनको अगर solve करते हो तो ये a plus b a minus b के form में है तो क्या होता a square minus b square which is root 2 root 2 मिलकर 2 हो जाएगा root 3 root 3 मिलकर 3 हो जाएगा 1 है ना तो ये तो rational है yes option c is your right answer यही एक ऐसा इकलौता number है जो की e rational नहीं है बाकी a b और d d वाला भी e rational है ये भी e rational p by q के term में लिखा है तो क्या हुआ 27 root 7 लिखा है ना इस तरीके से 7 को लिख सकते हो नीचे 7 को root 7 into root 7 root 7 root 7 कट गया आगा answer 27 upon root 7 ये भी तो e rational है तो सिर्फ c option है जो e rational नहीं है क्योंकि इसको solve करने पर 1 आ रहा है question number 13 the sum of rational and irrational number मैंने क्या बोला rational और irrational अग प्लस हो माइनस हो प्लस हो माइनस हो into हो divide हो कुछ भी हो अगर एक rational और एक irrational answer हमेशा irrational ही आएगा ठीक है तो option b is your right answer इसको ध्यान में रखना आप ठीक है चलिए 14th question second last question है इसके बाद हमारा ये chapter का MCQ खतम और इस chapter में बच्चा लोग मैंने इस chapter का आपको revision भी करा दिया बड़े-बड़े most important previous year long answer भी करा दिया हूँ MCQ भी करा दिया हूँ इतना practice अगर आप कर ले तो यह तीनो वीडियो मेरी अगर आप देख रहे हो ना और देख रहे हो ना और देख रहे हो तो यार then you can get approximate 80 plus marks 80 plus याने 100 out of वैसे तो 80 नमर का पेपार ही होता है ना तो approximate 60-70 आप आराम से cross कर जाओगे इस chapter percentage वाइस में बात कर रहा हूँ like that ठीक है चलिए अगला देखिए यहाँ पर MCQ में जी हाँ ऐसा question MCQ में ही आता है ध्यान रठना देर इस a circular path around a sports field प्रिया टेक 18 minutes to drive one round of the field हरीस टेक प्रिया जो है एक round में 18 minute लगा रही है एक round लेने में और आपका जो हरीस है हरीस 12 minute लगा रहा है वही एक round लेने में वो 12 minute लगा रहा है हरीस suppose they both start at the same point and at the same time and go in the same direction after how many minutes will they meet ठीक है after how many कितने देर बात दोनों actual में meet करेंगे तो कितने देर आने minimum time पूछ रहा है ठीक है क्योंकि आप देखो क्या question को समझो कि after how many minutes will they meet मतलब बार बार तो meet नहीं करेंगे ना पहला बाला पूछ रहा है सबसे minimum time कौन सा होगा जब वो meet करेंगे एक दूसरे को cross करेंगे minimum least पूछ है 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 ना एक तरीके से तो यानि least यानि LCM निकालना है किसका 18 और 12 का 18 और 12 का LCM निकालो आपको तो आता ही है निकालना है answer आजाएगा आपका A आप देखना 36 minute आपका answer आजाएगा है ना चली इस chapter का आखरी question guys हम आपके लिए काफी मेहनत करते हैं इस आखरी questions के लिए एक like तो बनता है like करके ही जाना चोड़ना नहीं like करके ही जाना है चली यह देखते हैं इस question को 3 farmers have 490 kg, 588 kg and 882 kg of wheat respectively find the maximum capacity maximum least पूछता तो या minimum पूछता तो अपन LCM निकाल दे यहाँ पर maximum पूछ रहा है यानी HCF पूछ रहा है तो HCF of 49588 और 882 का HCF निकालना है बच्चा लोग ठीक है HCF निकाल कर जो HCF आएगा ठीक वही आपका answer हो जाएगा तो इसका answer approximate 98 kg आएगा ठीक है निकाल लोगे ना इन तीनों का HCF 98 kg आएगा HCF निकालना तो यार इतनी बड़े होगे हो 10th में आगो इतना तो आता होगा है ना चलिए ठीक है सो गाइस बस आज के लिए इतना ही आसा करता हूँ इस चेप्टर को आप बहुत अच्छी तरीके से complete कर लोगे इस चेप्टर का revision video इसका important questions और MCQ तीनों मैंने complete करा दिया है तीनों वीडियो कर आप इस चेप्टर का देख लेते हो ना इस चेप्टर से तो यार ऐसा एक भी question नहीं होगा जो आप नहीं कर पाओगे मेरा guarantee है एक भी question ऐसा नहीं होगा जो आप लोग नहीं कर पाओगे अगर इस तीन में वीडियो को आपने अच्छे से follow किया है तो ठीक है मिलते हैं next वीडियो में एक नए chapter के MCQ उसके साथ तक लिए good bye take care